दोस्तो यह है तेलंगाना जो कि एरिया वाइस हमारी देश का ग्यारवा सबसे बड़ा राजी है आज से 8 साल पहले यहां अंधरप्रदेश का हिस्सा हुआ करता था लेकिन 2 जून 2014 को अपचारिक रूप से इसे अलग राजी का दर्जा प्राप्त हुआ वही आज के समय में भारत के सबसे तेजी से उभरते राजियों के लिस्ट में यह गिना जाता है तो आईए आज की इस वीडियो में हम जानेंगे तेलंगाना राजी के कुछ टोप 5 सिटी के बारे में तो इस लिस्ट में पांचवे नंबर पे आता है निजामाबाद सिटी यह निजामाबाद जीले का मुख्याला है जो तेलंगाना राजी के वन अप दो मेजर एडूकेशन सेंटर के तौट पर जाना जाता है वही 2011 सेंसिस के मुताबिक यहां की आबादी 2.11 लाख लोगों की है तथा इस सहर की अर्थ व्योस्ता बड़े पैमाने पर इंडिस्ट्रीज और यहां की नीजी व्योसाय पर आधारी थे नंबर चार पर है खंबम सिटी यह सहर तेलंगाना राजी के पूर्वी हिसे में लोकेटेड है जो अपने खंबम फोट के लिए काफी प्रसीद है या पूरा सहर 94.37 किलोमेटर स्क्वाइर एरिया में फैला हुआ है जहां की आबादी लगभग 3.45 लाख लोगों की है अगर देखा जाए तो खंबम तेलंगाना के एतिहासिक सहरों में से एक माना जाता है जो आज के समय में मोटन सिटी के रूप में विक्सित हो रहा है नमबर तीन पर है करीम नगर सिटी यह तेलंगाना का एक प्रमुक व्योपार केंदर है जो व्यापक रूप से ग्रेनाइट और एग्रिकल्चर के लिए जाना जाता है इस सहर की अबादी की बात की जाए तो यहां के अबादी लगभग पांच लाग से भी अधीक है और इसे भारत की स्मार्ट सिटी मिसन के तहद भी चुना गया है वहीं करीम नगर की मेजर एकोनोमी एग्रिकल्चर इंडिस्ट्रीज और यहां के सर्विस सेक्टर पर अधारित है नमबर दो पर है वारंगल सिटी यह छेतरफल और जनसंख्या की द्रिश्टी से तिलंगाना राजी का दूसरा सबसे बड़ा सहर है तथा यह हमारे देश के 11 सहरों में से एक है जिन्हें हैरिटेज सिटी के लिए चुना गया है वहीं वर्तमान समय में वारंगल इस राजी का फास्टेस ड्रोइंग सिटी है जो एगरिकल्चर, इंडिस्ट्रियल और तेलंगाना की आईटी छेतर में काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है नमबर एक पर है हैदराबाद सिटी यह वर्तमान समय में इस राजी की राजधानी और यहां का सबसे बड़ा सहर है जिसे दस सिटी ओपल्स या फिर निजामों का सहर भी कहा जाता है वहीं आज की समय में यह सहर एकोनोमी के साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में भी ट्रैपिडली ग्रो कर रहा है जहां पर आपको कई हाई राइस बिल्डिंग, बेहतर रोड नेटवर्क और कई तरह की मोडन स्विधाय देखने को मिल जाएंगे आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ जल्दी किसी नेक्स्ट वीडियो में